नमस्कार दोस्तों, सोलर एनर्जी फॉरएवर में आपका एक बार फिर से स्वागत है। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं यूटीएल कंपनी के Solar charge controller के बारे में। हालांकि जो यूटीएल कंपनी है उसके अंदर आपको बहुत बड़ी रेंज के अंदर Solar charge controller मिलते हैं और इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि जो ये कंपनी है ये हर एक सिंगल battery के लिए अलग बनाती है और डबल battery के लिए अलग बनाती है और ट्रिपल फोर जितने भी इनके Solar charge controller है वो हर एक battery जो नंबर है उनके ऊपर डिपेंड करते हैं। तो इस वीडियो में हम आपको इनके चार बैटरियों वाले सिस्टम तक के Solar charge controller और उनकी पैनल कैपेसिटी और प्राइस के बारे में बताने वाले हैं। यूटीएल कंपनी के अंदर जो आपको Solar charge controller मिलते हैं वो आपको battery के अकॉर्डिंग मिलते हैं। ऐसा नहीं है कि दूसरी कंपनियों के जैसे कि आप एक ही Solar charge controller के ऊपर एक या दो बैटरियाँ लगा सके या दो से ज़्यादा बैटरियाँ लगा सकते। तो यहाँ पे मैं आपको इनके मॉडल वाइज आपको बताऊंगा कि कौन से कौन से battery रेंज के अंदर आपको कौन से कौन से Solar charge controller मिलते हैं और उनकी क्या क्या कीमत है। तो सबसे पहले बात करते हैं सिंगल battery के लिए। अगर आप खरीदना चाहते हैं सिंगल battery के लिए तो आपको यहाँ पे तीन मॉडल मिलते हैं जो कि बीस, तीस और चालीस, इन तीन करंट रेटिंग के साथ में मिलते हैं। तो जो आपका बीस एम्पियर वाला है उसके ऊपर आप लगा सकते हैं ढाई सौ वोल्ट का एक पैनल, और जो आपका तीस एम्पियर वाला है उसके ऊपर आप लगा सकते हैं चार सौ वोल्ट का पैनल। यहाँ पे चार सौ वोल्ट के लिए आपको दो सौ वोल्ट के दो पैनल लगाने पड़ेंगे। और जो आपका चालीस एम्पियर का आएगा उसके ऊपर आप लगा सकते हैं पाँच सौ वोल्ट के पैनल। तो यहाँ पे आप ढाई सौ ढाई सौ वोल्ट के दो पैनल इसके ऊपर लगा सकते हैं। और यहाँ पे आप बारह वोल्ट के ही पैनल इसके ऊपर लगा सकते हैं क्योंकि जो इसकी ऑपरेटिंग रेंज है वो साढ़े बाईस वोल्ट है। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है कि आपको कितना बड़ा Solar controller चाहिए। लेकिन अगर बात करें इनकी प्राइस रेंज की तो इनकी जो प्राइस रेंज है वो ऐसी है, जो सबसे पहला बीस एम्पियर का होगा वो आपको मिलेगा लगभग उन्नीस सौ रुपये में, जो तीस एम्पियर का होगा वो आपको मिलेगा लगभग बाईस सौ रुपये में, और चालीस एम्पियर वाला मिलेगा आपको लगभग अट्ठाईस सौ रुपये में। तो इनकी खास बात तो यह है कि आपको जितनी ज़रूरत है उसी रेंज का आप ले सकते हैं। लेकिन बात करें अगर आप इन फ्यूचर बढ़ाना चाहते हैं, जो आपके सोलर पैनल की कैपेसिटी वो बढ़ाना चाहते हैं, तो आपके लिए यह सही नहीं रहेगा। इसके लिए आपको ऐसी कंपनी का Solar charge controller चाहिए जिसके ऊपर अलग अलग रेंज के अकॉर्डिंग आप सोलर पैनल वो बढ़ा पाएँ। लेकिन वहाँ पे जो कीमत है वो ज़्यादा हो जाती है। अगर बात करें एक स्मार्टन कंपनी के Solar charge controller की तो वो बारह और चौबीस दो battery वो सपोर्ट करता है। हालांकि उसकी जो कॉस्ट है वो लगभग चार से पाँच हज़ार रुपये है। लेकिन यहाँ पे आपके सामने दो हज़ार रुपये से लेकर तीन हज़ार रुपये की रेंज के अंदर तीन आपको कंट्रोलर मिल रहे हैं जो आपकी ज़रूरत के अनुसार आप खरीद सकते हैं। यह ऐसा नहीं है कि आप चालीस एम्पियर वाले के ऊपर छोटा पैनल नहीं लगा सकते, इसके ऊपर आप कम वोल्ट का भी पैनल लगा सकते हैं। अगर आपका बजट अभी नहीं है पाँच सौ वोल्ट तक के पैनल खरीदने का, तो आप इसके ऊपर ढाई सौ वोल्ट का भी पैनल लगा सकते हैं। नेक्स्ट है इनका डबल battery का। डबल battery के अंदर भी इनके चार मॉडल आते हैं जो कि दस, बीस, तीस और चालीस एम्पियर के साथ में आते हैं। तो जो दस एम्पियर वाला है वो आपको मिलेगा उनतीस सौ रुपये में, और जो 20 एम्पियर वाला है वो मिलेगा आपको लगभग बत्तीस सौ रुपये में, और जो 30 एम्पियर वाला है वो आपको मिलेगा लगभग सैंतीस सौ रुपये में, और वहीं जो 40 एम्पियर वाला है वो आपको मिलेगा यहाँ पे तिरालीस सौ रुपये में। तो यहाँ पे जो 40 एम्पियर वाला है ये स्मार्टन कंपनी की रेंज के अंदर ही आ जाता है, और इसके ऊपर आप पैनल भी एक किलो वोट के लगा सकते हैं और उसके ऊपर भी लगा सकते हैं। लेकिन जो स्मार्टन कंपनी वाला है उसको आप सिंगल battery के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने अभी यूटीएल वाला सिंगल battery के लिए खरीद लिया तो बाद में अगर आपने डबल battery का सिस्टम लगवा लिया तो आपके वो किसी काम नहीं आएगा। तो यहाँ पे आप अपनी चॉइस के अनुसार खरीद सकते हैं। तो यहाँ पे बात करें पैनल कैपेसिटी की तो 10 एम्पियर वाले के ऊपर आप लगा सकते हैं 250 वोल्ट का एक पैनल, 20 एम्पियर वाले के ऊपर आप लगा सकते हैं 500 वोल्ट का एक पैनल, और 30 एम्पियर वाले के ऊपर आप लगा सकते हैं साढ़े सात सौ वोल्ट के पैनल। तो यहाँ पे जो 40 एम्पियर वाला है उसके ऊपर आप लगा सकते हैं एक किलो वोल्ट तक के पैनल। तो यहाँ पे भी आपके सामने ये काफ़ी बेनिफिट की बात है कि आप अपने बजट के अनुसार और पैनल जो आपको लगाने हैं उसके अनुसार आप कोई भी एक Solar charge controller खरीद सकते हैं। और अब बात करते हैं तीन बैटरियों के लिए। इनकी तीन बैटरियों वाले में भी आपको तीन मॉडल ही देखने को मिलते हैं, जो कि 10 एम्पियर, 20 एम्पियर और 30 एम्पियर के साथ में आते हैं। और इनकी प्राइस की बात करें तो आपको 10 एम्पियर वाला मिलेगा लगभग पैंतीस सौ रुपये में, और 20 एम्पियर वाला मिलेगा आपको लगभग चार हज़ार रुपये में, और जो 30 एम्पियर वाला है वो मिलेगा आपको लगभग पाँच हज़ार रुपये में। और पैनल कैपेसिटी की बात करें तो यहाँ पे आप 10 एम्पियर वाले के ऊपर लगा सकते हैं 400 वोल्ट तक के पैनल, और 20 एम्पियर वाले के ऊपर लगा सकते हैं साढ़े सात सौ वोल्ट तक के पैनल, और 30 एम्पियर वाले के ऊपर आप लगा सकते हैं 1100 वोल्ट तक के पैनल। तो अगर आपने पहले नॉर्मल इन्वर्टर खरीदा हुआ है, तीन बैटरियों का आपका सिस्टम है, तो इनमें से आप अपनी ज़रूरत के अनुसार उसके ऊपर पैनल लगा सकते हैं। जो हालांकि जो तीन बैटरियों वाला इन्वर्टर होगा नॉर्मल इन्वर्टर, उसके ऊपर आप लोड काफ़ी ज़्यादा चला सकते हैं, और उसके ऊपर पैनल की जो लिमिट है वो सिर्फ 1100 ही वोल्ट है। लेकिन अगर मान लीजिए आपको ज़्यादा पैनल लगाने पड़ते हैं तो आप किसी दूसरी कंपनी का भी Solar charge controller ले सकते हैं, जहां पर जो कॉस्ट है वो थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है। यहाँ पे अगर आपको बजट की कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो आप आशा पावर कंपनी के अंदर 60 एम्पियर, 80 एम्पियर वाले Solar charge controller खरीद सकते हैं, जिसके ऊपर आप 3 किलो वोल्ट तक के पैनल भी तीन बैटरियों वाले सिस्टम पर लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बेनिफिट हो जाता है कि आप ज़्यादा पैनल अपने सिस्टम पर अटैच कर सकते हैं, लेकिन यह टोटली डिपेंड करेगा आपके बजट के ऊपर। अब बात करते हैं इनके चार बैटरियों वाले सिस्टम वाले Solar charge controller के बारे में। तो यहाँ पे जो चार बैटरियों वाले Solar charge controller हैं इनके, वो थोड़ी सी रेंज में ज़्यादा हैं, जैसे कि 10 एम्पियर, 20 एम्पियर, 30, 40, 50 और 60 एम्पियर तक में आपको मिल जाते हैं।
लेकिन इनकी जो प्राइस रेंज है वो आगे आगे काफ़ी ज़्यादा हो जाती है। यहाँ पे अगर बजट की बात करेंगे तो इनमें आपको ज़्यादा बजट की ज़रूरत पड़ेगी। जो आपका 10 एम्पियर वाला होगा वो आपको मिलेगा पाँच हज़ार रुपये में, जिसके ऊपर आप लगा सकते हैं लगभग 500 वोट के पैनल। तो यहाँ पे चार बैटरियों वाले सिस्टम पर 500 वोट के पैनल लगाने है तो ही आप ये खरीद सकते हैं। और 20 एम्पियर वाले के ऊपर आप लगा सकते हैं एक किलो वोट तक के पैनल, और वो आपको मिलेगा लगभग पचपन सौ रुपये में। और बात करें इससे अगले मॉडल 30 एम्पियर वाले की, तो उसके ऊपर आप लगा सकते हैं 1500 वोट तक के पैनल, और यहाँ पे जो प्राइस रेंज है वो थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है, जो कि साढ़े तेरह हज़ार रुपये है। आपको साढ़े तेरह हज़ार रुपये में ये मिलेगा। हालांकि जो प्राइस यहाँ पे मैं बता रहा हूँ वो ऑनलाइन के अकॉर्डिंग है। अगर आपको इनकी एग्जैक्ट प्राइस पता है, आपने खरीदा है, तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं कि आपको कितने में मिल रहा है। और बात करें 40 एम्पियर वाले की, उसके ऊपर आप लगा सकते हैं दो किलो वोट तक के पैनल, और वो मिलेगा आपको पंद्रह हजार रुपये में। लेकिन यहाँ पे मैं आपको इसकी बजाय आशा पावर कंपनी का जो Solar charge controller है वही सजेस्ट करूंगा, क्योंकि आपको चौदह हजार रुपये में मिलेगा, लगभग चौदह हजार रुपये में मिलेगा आपको। और उसके ऊपर आप चार किलो वोट तक के पैनल लगा सकते हैं। इसके ऊपर आप सिर्फ दो ही किलो वोट के पैनल लगा सकते हैं। उसके ऊपर आप चार किलो वोट तक के पैनल चार बैटरियों वाले सिस्टम पर लगा सकते हैं। तो यहाँ पे अगर आपको यूटीएल कंपनी पसंद है तो आप ये इनका जो Solar charge controller है वो खरीद सकते हैं। अदरवाइज आपके सामने अदर बेस्ट ऑप्शन हैं। और अगले मॉडल जो इनके 50 एम्पियर का है उसके ऊपर आप लगा सकते हैं ढाई किलो वोट तक के पैनल, और 60 एम्पियर का है उसके ऊपर आप लगा सकते हैं तीन किलो वोट तक के पैनल। लेकिन जो प्राइस रेंज है वो उनकी सत्रह से बीस हज़ार रुपये है, जो कि काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली हो जाती है। तो ये थे यूटीएल कंपनी के MPPT solar charge controller. तो अगर आप यूटीएल कंपनी का कोई भी Solar charge controller खरीदना चाहते हैं या किसी के बारे में जानकारी पाना चाहते हैं तो वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि इसी प्रकार की वीडियो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद।